Good morning students, today day, Thursday day 8, 10 December 2020, class 3rd, chapter number 32, we are classified, chapter का नेम है, we are classified, let's we read, the earth is the only planet to have life, there are a lot of animals on the earth, प्रित्वी ही एक ऐसा ग्रह है, जिसमें जीवन है, अर्थ मतलब प्रित्वी, प्लानेट का मतलब होता है, ग्रह है, प्रित्वी एक ऐसा ग्रह है, जिसमें जीवन है, और इस धर्ती पर क्या है, धर्ती पर बहुत सारे जानवर है, ये कुछ आपको एनिमल्स दियो हैं, इनक कौन से ग्रुप से बिलॉंग करते हैं फर्स्ट है वाम मतलब होता है गरम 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 रक्त वाले जानवर होती है जिनकी तवच्चा जिनकी स्किन किस से कवर होती है बालों से डकिय होती है यह जीवित बच्चों को जनम देते हैं और अपने बच्चों को अपनी श्रीर पर दूद्ध पिलाते हैं यह कौन से अनिमल्स है मैमल्स दीज आर वाम बलडबी एंग लेन्ग आनिमल्स विद फीदर्स अन्ट फोर्र लिंब्स मॉडिफाइड एस विंग्स ये गरम रक्त वाले अंडे हैं अपने पंखों को और पंखों के साथ जानवरों के पंखों को मॉडिफाय करते हैं मॉडिफाय मतलब उनको एक्स्प्लेइन करते हैं उनको ये कौन सी कैटेगरी के आते हैं birds wings किसके होती है birds की wings होती है punk इनके होती है आगे है these animals have a three part body three pairs of joint legs compound eyes and two antennas इन जानवरों के three भाग वाला शरीर होता है three pairs of joint legs जो joint कहोता है jord इनके three pair होते है किसके joint legs के compound eyes होती है compound eyes मतला मिश्वरित आंखे होती है और two antennas होती है दो antennas होती है यह कौन सी केटेगरी के है insect कीडे next है these are usually egg laying animals having an external covering of scale and breathing through lungs यह आमतुर पर अंडे देने वाले जानवर है जो अपने external covering बाहरी जो आवरन है बाहरी जो area है और इस सांस कहां से लेते है lungs के थरू फेफडो के थरू फेफडो के माद्यम से सांस लेते है और यह कौन से animals है reptiles कौन सी केटेगरी के है reptiles next है these animals have large sharp incisors adapted for gnoing and nibbling यह कौन से यह क्या करते है यह animals के क्या होते है बहुत ही large बहुत ही बड़े sharp incisors होते है incisors मतलब जो आपका face का front part होता है front में जो teeth होते हैं उनको incisors बोलते हैं कुतरने के लिए लभगनों करना भिए हुता है और nibbling का मतलब होता nibbling का मतलब ही कुतरना होता है जैसे कोई ऐसा ऐनिमल जो अपना मुँ मार मार के मतलब खाना खाते है जैसे कुतर तह regulatory के खाना खाते है और यह कौन सी केटेगरी के आते है rodents इनने बोलते हैं रोडेंट्स थैंक यू, have a nice day